जुबीन नौटिया, जी हाँ, उनके गाने सभी के जुबा पर रहती हैं और आपको बता दें कि इनके गानों की तो तारीफ पूरी दुनिया करती हैं चाट बॉक्स में इनके गाने हमेशा नंबर वन पे ट्रेंड करते हैं और जी जुबीन ने जब पहली बार पवन सिंग को सुना जी हाँ, पवन सिंग को सुना तो वो ताज़िब हो गए जुबीन ने कहा कि इनकी आवास तो बहुत ही बहतरीन है और आपको बता दें कि जुबीन ने किसके माध्यम से सुना होगा जुबीन ने किसी और नहीं पायल देव के माध्यम से पवन सिंग की आवाज को सुना वैसे पवन सिंग के कई करोडों दिवाने हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि जुबीन को ये पता नहीं था कि लॉली पॉप गाने वाले सिंगर और पवन सिंग एकी है यहां तक कि पवन सिंग को वो एक अलग ही तरह से देखते थे उन्हें लगा कि ये कोई भूजपुरी के हीरो है जो कि सलमान खान स्टाइल में रहते हैं और प पायल देव ने उन्हें बताया पवन सिंग और सलमान खान जैसे दिखने वाला इंसान दोनों एक ही है तो जुबीन ताज्युब हो गए क्योंकि जुबीन का कहना था कि पवन के बारे में उन्होंने पढ़ रखा था ये नहीं जानते थे कि लॉली पॉप इन्होंने ही गा पवन की फोटोज जब भी वो नियूस पेपर और मैगजीन में देखते थे तो लुप वाइज उन्हें वो बहुत अच्छे लगते थे लेकिन बाद में जब पायल देव ने उन्हें बताया कि ये टैलेंटेड एक्टर और सिंगर दोनों है तब जुबीन ने उनकी प्रूल करके बताईएगा भूझ पूरी जगत की होट और मस्साले दार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूली